दोस्तों, Rajasthan CET 2022 के लिए राज व्यवस्था हम लेकर आ चुके हैं अति महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के रूप में। तो क्लास 22 हम डिस्कस कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, हम प्रस्तावना डिस्कस करेंगे। प्रस्तावना भारतीय संविधान का दर्शन है। दोस्तों, जब प्रस्तावना हमारा जो प्रस्तावित किया गया था उस टाइम पे ये, ये बोला गया था कि ये भारतीय संविधान का दर्शन है, मतलब कि जो संविधान में हमारी बातें लिखी गई है ना, उन्हीं को शॉर्ट रूप में हम यहाँ पर बता देते हैं आपको, ना, ठीक है। तो तीसरी बैठक में प्रस्तावना, अब देखो क्वेश्चन यहाँ से बना ही लेते हैं। तीसरी बैठक कल हमने पढ़ी थी, तीसरी बैठक पहली, दूसरी, तीसरी। नॉर्मली हम पहली और आखिरी पढ़ते हैं, लेकिन हमने तीसरी बैठक भी पढ़ी थी। क्यों पढ़ी थी? क्योंकि वो इंपॉर्टेंट थी। क्यों इंपॉर्टेंट थी? उस टाइम पर संविधान का प्रस्तावना प्रस्तुत किया गया था। तो क्वेश्चंस बनते हैं, यहाँ से बना लेते हैं ना। आ, तीसरी बैठक कब हुई थी संविधान सभा की? 13 दिसंबर 1946 को। एक क्वेश्चन बन गया हमारा। फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन दो, उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, ये हो गया। फिर कि 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा में प्रस्ताव पारित हुआ था। ये संविधान का प्रस्तावना कब प्रस्तुत किया गया था? 13 दिसंबर 1946 को। और किसने प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कौन सी बैठक में? तीसरी बैठक में। और ये पारित कब हुआ था? पारित हमारा ये हुआ 22 जनवरी 1947 को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान की प्रस्तावना में अंकित किया गया था। देखो, प्रस्तावना में एकमात्र संशोधन कब हुआ है? बाई बयालीसवां संविधान संशोधन ये कब हुआ था? 1976 में। क्वेश्चन बना लेते हैं अपन, है ना। क्वेश्चन बना लेते हैं कि बयालीस बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1976 में। और प्रस्तावना में एकमात्र संशोधन कब हुआ? कौन सा हुआ? बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1976 में। अब देखते हैं, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में, इसे लघु संविधान भी कहते हैं। और इसमें संशोधन में क्या किया गया था? तीन वर्ड जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, अखंडता। दोस्तों, संविधान में एकमात्र संशोधन हुआ, हमारा ये क्वेश्चन बन गया। कौन सा हुआ? बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1976 में। तो 1976 में हमारा संविधान संशोधन हुआ, तो इसको हम लघु संविधान भी कह देते हैं। और प्रस्तावना में संशोधन करके हमने क्या किया था? तीन वर्ड जोड़े थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। आगे बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन बनता है कि प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। क्वेश्चन बना लेते हैं, प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, यानी कि तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है हमारा, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि निम्न में से न्याय की व्यवस्था हमारे संविधान में नहीं है, वहाँ पे हम धार्मिक लिख देंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा धार्मिक। भाई वो तो है ही नहीं, हमारे पास जो तीन न्याय दिए गए हैं उसमें हमारा तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक ही है, धार्मिक है ही नहीं, तो ये आंसर हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक बार राजस्थान सॉरी भारत का संविधान का जो प्रस्तावना है उसको पढ़ लेते हैं। स्टार्ट करते हैं। उद्देशिका के रूप में हम भारत के लोग भारत को पर एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब के व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता बनाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मनिर् आत्मार्पित करते हैं। हमने पूरा ये जो प्रस्तावना है ये हमारे टिप्स पे होना चाहिए और हमने पूरा पढ़ लिया है। इससे छोटा मैं कर नहीं सकती हूँ, फिर भी हम एक एक स्लाइड के थ्रू इसको वापस से देख लेते हैं ना। यहाँ पे हम भारत के लोग भारत को, दोस्तों हम भारत के लोग भारत को एक यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा कि हम भारत के लोग भारत को, ये कहाँ पे है ये पंक्ति, तो हम बता देंगे भाई हमारी प्रस्तावना की पहली पंक्ति है। ये क्वेश्चन ऐसे हो गया, या फिर ऐसे बोलते हैं कि भारत के लोगों को कैसे संबोधित किया गया, तो हम भारत के लोग भारत को, है ना, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको हमेशा याद होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ये पूछ लेंगे कि निम्न में से कौन से शब्द, जैसे प्रभुत्व संपन्न हो गया, समाजवादी हो गया, पंथ निरपेक्ष हो गया, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये सारे वर्ड है ना, इनसे रिलेटेड भी पूछता है कि भैया ये बता दो हमारे संविधान के प्रस्तावना में निम्न में से कौन सा शब्द नहीं है या फिर है। तो हमें ये as it is as it is याद होनी चाहिए, पंथ निरपेक्ष, समाजवादी, प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। तो ये पूरी लाइन भी हमें बहुत अच्छे से टिप्स पे होनी चाहिए। फिर हमारे पास तीन प्रकार की न्याय दे दी है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। तो ये न्याय की भी ये लाइन होनी चाहिए। एज इट इज़ वर्ड में कोई हेरफेर नहीं करना, एज इट इज़ सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय हो गया। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास व धर्म, इनकी स्वतंत्रता होगी। और उपासना की, हमें किस किस की स्वतंत्रता दी गई है संविधान में, तो उपासना प्रस्तावना में बताया गया है कि भाई उपासना की, धर्म की, विश्वास की, अभिव्यक्ति की और विचार की। ये हमें हमारे बोलने की, हमारे विश्वास की, हमारे धर्म की, हमारी पूजा की सबकी स्वतंत्रता है। हम कोई सा भी धर्म अपना सकते हैं, किसी भी देवी देवता को पूज सकते हैं, हम हमारे विचार रख सकते हैं, बशर्ते वो किसी को हार्म ना करे या फिर हमारी वजह से किसी और को नुकसान ना हो। हो गया। फिर हमें किस चीज़ की क्षमता दी गई, प्रतिष्ठा और अवसर की, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता दी गई है और प्राप्त करने के लिए उन सब व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। देखो हम सबको ये सारे संविधान में अधिकार तो दे दिए, लेकिन उससे व्यक्ति की गरिमा को नुकसान नहीं होना चाहिए और राष्ट्र की एकता और अखंडता को भी नुकसान नहीं होना चाहिए।
तभी हमारे ये सारे जो राइट्स है वो एप्लीकेबल है हमें, है ना। ठीक है, कब दिया इन्होंने? छब्बीस जनवरी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। मिति मार्क्सिस्ट शुक्ल सप्तमी संवत दो हज़ार छः विक्रमी। ये वाली जो लाइन है ना, इसको भी पूछ लेते हैं कभी कभी, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। मार्क्सिस का महीना था, मिति शुक्ल सप्तमी थी, संवत दो हज़ार छः विक्रमी था। तो और ये ये तीनों वर्ड है ना, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। ये तीनों वर्ड भी हमें एज it is याद होने चाहिए, तो मतलब चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन, संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में दिया गया है? दोस्तों, संविधान का मूल ढांचा पहले तो ये था कि संविधान में चेंज नहीं कर सकते हैं, संविधान की प्रस्तावना में कोई चेंज नहीं होगा। किसके थ्रू? बेरूबाड़ी जो विवाद आया था हाई कोर्ट में, उसके थ्रू। तो एक है कि भाई मूल ढांचे में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन उसी के बाद केशवानंद भारती वाद आया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। 1960 में आया था बेरूबाड़ी वाद, जिसके तहत हम संविधान में या फिर प्रस्तावना में कोई चेंज नहीं कर सकते, ना कोई संशोधन कर सकते हैं। लेकिन केशवानंद भारती वाद के बाद हम संशोधन कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में दिया गया है केशवानंद भारती में। और इसमें यह भी बता दिया गया कि इस प्रस्ताव में संशोधन किया जा सकता है, कि भैया प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है। ठीक है, अब हमें जो मूल अधिकार दिए गए हैं हमारे संविधान में, उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। मूल अधिकार, ठीक है, मूल अधिकार, मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? हमारे अमेरिका से। हमारे संविधान के भाग थर्ड में ये अंकित है और आर्टिकल है इसके लिए 12 से 35 आर्टिकल। ठीक है, अब बढ़ते हैं बारहवें आर्टिकल में हमारा क्या दिया गया है। आर्टिकल ट्वेल्व, आर्टिकल ट्वेल्व में राज्य की परिभाषा दी गई है। चौदह में विधि के समक्ष समता दी गई है। पंद्रह में राज्य मूल, वंश, जाति, लिंग व जन्म स्थान के आधार पर नागरिकों से भेदभाव नहीं करेगा, ये हो गया। सोलह में रोजगार में अवसर की समानता मिलेगी। सत्रह में अस्पृश्यता का अंत होगा, उपाधियों का अंत होगा अठारह में। उन्नीस में वाक व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिलेगी। इक्कीस में प्राण व दैहिक स्वतंत्रता मिलेगी। इक्कीस ए ये संशोधन के बाद शिक्षा का अधिकार मिला है। और तेईस में मानवीय दुर्व्यवहार, बलात् श्रम का प्रतिषेध किया गया है। चौबीस में बाल श्रम निषेध किया गया है। पच्चीस में व्यक्तिगत धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। उनतीस में अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति के संरक्षण का अधिकार दिया गया है। तीस में अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने का अधिकार दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल बत्तीस, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है। इसके तहत हम, हमारे भी कोई संवैधानिक उपचार, संवैधानिक अधिकार जो है उनमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें हाई कोर्ट हमारी हेल्प कर सकता है, वो रिट जारी कर सकता है। संविधान सुप्रीम कोर्ट पाँच रिट और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत रिट कर सकता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 232 के तहत, सॉरी आर्टिकल 32 के तहत कर सकता है।
दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं, भीमराव अंबेडकर साहब ने मूल संविधान को आत्मा कहा था, आर्टिकल 32 को। क्वेश्चन है, कौन सा आर्टिकल मूल संविधान की आत्मा है? आर्टिकल 32। क्वेश्चन हो गया हमारा, हम इसे टिक करेंगे भैया, आर्टिकल 32 हमारे मूल संविधान की आत्मा है। मूल संविधान की आत्मा आर्टिकल 32 को किसने कहा था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने। ठीक है, यहाँ क्वेश्चन हो गए तीन क्वेश्चन, कैसे भी पूछ सकता है। आर्टिकल 32 को भीमराव अंबेडकर साहब ने कहा, मूल संविधान में कौन सा आर्टिकल है जिसको मूल आत्मा कहते हैं, जो भी है हो गया। आगे गजेंद्र गडकर ने कहा कि आर्टिकल 32 प्रजातांत्रिक भवन की आधारशिला है। दोस्तों ये एक मतलब आर्टिकल 32 के लिए कुछ इम्पोर्टेंट जो लोगों ने बोले हैं ना, वर्ड्स बोले हैं, वो है कि गजेंद्र गडकर ने कहा कि आर्टिकल 32 प्रजातांत्रिक भवन की आधारशिला है और भीमराव अंबेडकर साहब ने कहा मूल संविधान की आत्मा है। तो ये भी पूछ सकता है कि मूल संविधान की आत्मा आर्टिकल 32 को किसने कहा? भीमराव अंबेडकर साहब ने। प्रजातांत्रिक भवन की आधारशिला किसने कहा? गजेंद्र गडकर ने। आगे बढ़ते हैं, मूल अधिकार जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। दोस्तों इम्पोर्टेंट, केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार कौन कौन से हैं? पंद्रह आर्टिकल, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस में जो अंकित है ना, वही आर्टि जिन आर्टिकलों में अंकित है वही मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को, यानी कि भारतीय नागरिकों को ये, ये तो देखो सारे ही भारतीय नागरिकों को, लेकिन ये तो केवल भारतीय नागरिकों को नहीं मिलते हैं। इसके अलावा किसी बाहर के व्यक्ति को ये आर्टिकल नहीं, सॉरी ये अधिकार नहीं मिलेंगे जो आर्टिकल पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस में अंकित है। अब क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन, यह कथन किसने कहा कि प्रस्तावना संविधान की आत्मा आभूषणों से संबंधित भाग है? ठाकुरदास भार्गव ने। प्रस्तावना संविधान की आत्मा आभूषणों से संबंधित भाग है। देखो हमने बहुत सारे वर्ड पढ़े थे भारी भरकम भरकम, किससे रिलेटेड, संविधान में जो अंकित है, तो वो जो वर्ड्स थे ना वो आत्मा आभूषण है, संविधान की आत्मा के आभूषण है, उन्हीं की वजह से हमारा प्रस्तावना में जो भी वर्ड्स डाले गए हैं वो हमारे संविधान को जीवित रखते हैं। तो ये किसने बोला था? ठाकुर दास भार्गव ने। आगे बढ़ते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधायक कार्यों की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करता है? दोस्तों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत टफ भी है, सुनो। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधायक कार्यों के न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करता है? न्यायिक पुनरावलोकन हमें आ, कौन सा अनुच्छेद शक्ति प्रदान करता है? भारतीय संविधान का कोई सा अनुच्छेद विधायक कार्यों की न्यायिक पुनरावलोकन, हम किस अनुच्छेद के तहत न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति रखते हैं? तो आर्टिकल थर्टीन हमारा आंसर है। ठीक है, इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। Please like share subscribe.